हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.
नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Amrendra Pandey, आप देख रहे हैं StudyIQ IAS Hindi. आज हम लोग एनसीईआरटी क्लास एट इकाई चार देखने वाले हैं, जिसके अंतर्गत अध्याय छः है। और अध्याय छः के अंतर्गत आज हम लोग जो देखने वाले हैं वो है हाशियाकरण की समझ। ये अलग ही चीज है कि आखिर ये हाशियाकरण है क्या, और बहुत बार आप इस चीज़ों को देख चुके होंगे, बहुत बार आपने इसे समझा होगा हाशियाकरण, लेकिन ये शब्द कई बार आपकी नज़र से गुजर चुका होगा। आज हम लोग हाशियाकरण के समझ की बात थोड़ी सी देखेंगे, क्या है आखिर ये हाशियाकरण। तो आप देख सकते हैं कि सामाजिक रूप से हाशिए पर होने का मतलब क्या होता है, ये पहले आप समझें। जब भी हम लोग एनसीईआरटी की क्लास शुरू करते हैं तो जो भी चैप्टर आप पढ़ते हैं, जो भी अध्याय पढ़ते हैं, उसमें बताया गया होता है, एक समाज, एक सामान्य समझ आपको देने का प्रयास किया जाता है कि आखिर वो है क्या। जैसे यहाँ पर हाशियाकरण की समस्या है, तो सबसे पहले हमें ये समझना होगा कि आखिर ये हाशियाकरण है क्या। आइए देखते हैं हाशियाकरण। आप कॉपियों के जिन पन्नों पर लिखते हैं, आपने देखा होगा कि आप कॉपी के जिन पन्नों पर लिखते हैं उनकी बाईं ओर खाली जगह होती है। आप देखेंगे यहाँ पर जगह छूटी रहती है। आमतौर पर यह लिखा नहीं जाता, उस पन्ने को, इस क्षेत्र को उस पन्ने का हाशिया कहा जाता है। इसका मतलब हाशिया का शाब्दिक अर्थ अगर आप देखेंगे तो वो किनारे से लिया जाता है। किनारे जो सेंट्रल में नहीं है, जो केंद्र में नहीं है, उसे हम हाशिया कह देते हैं, उसे हम किनारे कह देते हैं। कई बार कहा जाता है कि हमें किनारे पे ढकेल दिया गया। किसी खेल में आप हैं, उस खेल में आपको एक्टिव पार्टिसिपेशन नहीं दिया जाता है, तब पर भी हम कहते हैं कि हमें किनारे रखा गया। तो किनारे रखने का मतलब ठीक इसी तरीके से हमारा जो समाज है, उस समाज में बहुत सारे वर्ग समुदाय के लोग हैं। उन्हीं वर्ग समुदायों में ऐसे भी लोग हैं जो समाज के मुख्य धारा में नहीं है, समाज में किनारे कर दिए गए हैं, उन्हें ही हम हाशियाकरण के रूप में देखते हैं। आप देखेंगे खेल के मैदान में कभी-कभी महसूस किया होगा आपने खुद ही, ज़्यादातर कक्षाओं के बच्चों में भी अगर आपने महसूस किया होगा कि आप वो करते हैं जो बाकी सारे लोग नहीं करते हैं, तो बाकी सारे लोग नहीं करते हैं तो कहीं ना कहीं आपको बाकी लोग अपने जैसा नहीं मानते, अलग-थलग कर दिया जाता है और ये अलग-थलग को ही हम हाशिए के रूप में देखते हैं। अक्सर ये कई जगहों पे हमें देखने को मिलता है और इसी को जब हम समाज के संबंध में देखते हैं तो उसे हम महत्वपूर्ण रूप से हाशियाकरण के रूप में समझते हैं। कक्षा की तरह समाज में भी ऐसे समूह समुदाय हो सकते हैं, इस तरह की बेदखली का एहसास उनको भी रहता है। उनके हाशियाकरण की वजह यह हो सकती है कि वे एक अलग भाषा बोलते हों, वे अलग रीति रिवाज अपनाते हों, या बहुसंख्यक समुदाय के मुकाबले किसी दूसरे धर्म के हों, वे अपनी गरीबी के कारण सामाजिक हैसियत में कमतर माने जाते हों। इस वजह से शेष लोगों के मुकाबले कमतर मनुष्य के रूप में उन्हें देखा जाता है। इस वजह से कई बार वो खुद को हाशिए पर महसूस करते हैं। मतलब ये कुछ भी हो सकता है, धर्म हो सकता है, ये भाषा हो सकता है, विशेष रीति रिवाज हो सकता है। तो इसमें उन्हें जब मुख्य धारा में शामिल नहीं किया जाता, अलग थलग रूप में देखा जाता है, तो उसे ही हम यहाँ हाशिएकरण के रूप में देखते हैं। कई बार हाशिए समूहों के लोग दुश्मनी और डर के भाव से भी देखते हैं। फासले और अलग थलग किए जाने का यह एहसास इन समुदायों को संसाधनों और मौकों का फायदा उठाने से कई बार रोक देता है। फलस्वरूप हाशिए समुदाय अपने अधिकारों के लिए आवाज उठाने में कई बार चूक जाते हैं। उन्हें समाज के ऐसे ताकतवर और वर्चस्वशाली तबकों के मुकाबले शक्तिहीनता और पराजय का भी एहसास देखने को मिलता है, ये होता रहता है। जिनके पास जमीन है, धन दौलत है, जो ज़्यादा पढ़े लिखे हैं, राजनीतिक रूप से ज़्यादा ताकतवर हैं। इसका मतलब यह है कि हाशियाकरण किसी एक ही दायरे में महसूस नहीं होता। आर्थिक, सामाजिक और राजनीतिक सभी दायरों में समाज के कुछ तबकों को हाशियाई महसूस करने के लिए विवश कर सकते हैं। तो आज हम इस अध्याय में पढ़ने वाले हैं ऐसे समुदायों के बारे में जिन्हें आज भारत में सामाजिक रूप से हाशिए पर माना जाता है। सामाजिक रूप में जिन्हें हाशिए पर माना जाता है, आज हम इस अध्याय के भीतर वो देखने वाले हैं। चलिए जुड़ जाएं आप। मेरा नाम है Amrendra Pandey, आप देख रहे हैं StudyIQ IAS Hindi. प्रतिदिन मंडे टू फ्राइडे सुबह 8 बजे ये क्लास आपको देखने को मिलती है। एनसीईआरटी Polity की एनसीईआरटी क्लास 6 से 12 तक की सफर हम लोग यहाँ पे कर रहे हैं और आप मेरे साथ जुड़ चुके हैं आज की अपनी इस कक्षा में, जिसमें हम लोग हाशियाकरण की समझ को देखेंगे। आदिवासी और हाशियाकरण अगर जोड़ के देखें कि जो हमारा आदिवासी समुदाय है, क्या उस आदिवासी समुदाय को हम हाशिएकरण की स्थिति से जोड़कर देख सकते हैं? क्या आदिवासी समुदाय हाशियाकरण की समस्या से जूझ रहा है? एक बार इसकी बात कर लेते हैं हम लोग, एक बार इस चीज को देखने का प्रयास करते हैं। तो देखिए, आदिवासी और हाशियाकरण, दिल्ली में एक आदिवासी परिवार है और वो सोमा और हेलन, ये दो बच्चे हैं, दादाजी के साथ बैठकर टीवी पे गणतंत्र दिवस की परेड देख रहे हैं। बच्चे कह रहे हैं कि अरे देखो आदिवासियों की नाव आ गई। तो जो दादाजी हैं इनके दादू, वो कहते हैं कि ये आदिवासियों को हमेशा, दादू से पूछ रहे हैं ये बच्चे कि दादू आदिवासियों को हमेशा ये नाचते गाते गाते ही क्यों दिखाते हैं? अक्सर जब आदिवासियों की बारी आती है तो ये इसी तरीके की झांकी लाते हैं और वो हमेशा नाचते गाते रहते हैं, आखिर ऐसा है क्यों?
तो दादू बता रहे होते हैं कि हाँ, कि हमारे बारे में वे और कुछ भी नहीं जानते, इसलिए उन्हें लगता है कि आदिवासी हमेशा नाचते गाते रहते हैं। सही कहा तुमने, आदिवासियों की दुनिया बहुत समृद्ध है, ज़्यादातर लोगों को इस बारे में कुछ पता ही नहीं है, इसलिए वो आदिवासियों को बहुत कम जानने के कारण बस इसी तरीके से नाचते गाते के रूप में दिखाने का प्रयास करते हैं या दिखाते हैं। अब दादू जी की बातचीत जो है इससे आप समझ पाएंगे कि एक आदिवासी समाज में क्या-क्या समृद्धता है और कैसे ये समाज हाशिए पर चला गया। कहते हैं दादू जी की जब मैं तुम्हारी उम्र का था तो उड़ीसा में हमारा बहुत खूबसूरत हुआ करता था गांव। हमने अपनी ज़रूरत की सारी चीज़ें अपनी ज़मीन और जंगलों से मिल जाती थी। हम भी अपनी धरती, जंगल और नदियों की बहुत कदर करते थे क्योंकि हमारे लिए सारे संसाधन हमें वहीं से मिल जाते थे। तभी अचानक हमें बताया गया कि ये जंगल हमारे नहीं रह गए। वन विभाग के अफसरों और ठेकेदारों ने बहुत सारा जंगल साफ करना शुरू कर दिया। अगर हम जंगलों को बचाते तो वे हमारी पिटाई भी करते, हमें अदालत में भी घसीटा जाता था और वहाँ न तो हमें कोई वकील मिलता था और न ही हम अपना मुकदमा खुद लड़ सकते थे। ये दादू जो हैं वो अपनी स्टोरी बता रहे हैं बच्चों को। उन्होंने ये बताना शुरू किया तो फिर आपने अपनी जान कैसे बचाई? तो दादू बता रहे हैं कि हमने बहुत सारे लोग को अपने घर बार छोड़ने पड़े थे उस टाइम पे। आसपास के कस्बों में जो काम धंधे समय पर मिल जाते उन्हीं से काम काम करके हम अपना खर्चा चलाने लगे। फिर उन्होंने कहा कि फिर अफसर आए, उन्होंने कहा कि हमारी ज़मीन के नीचे लोहे का भंडार है, उसे निकालना चाहते हैं। उन्होंने बड़े बड़े वादे किए, कहते थे अगर हम अपनी ज़मीन उन्हें बेच दें तो वे हमें नौकरी और पैसा देंगे। कुछ गांव वाले बहुत खुश हुए, कुछ को लगता था कि इससे हमारी ज़िंदगी तबाह हो जाएगी, इसलिए कुछ लोगों ने कागज़ के पन्नों पर अंगूठे लगाए और ज़मीनें बेच दी। कुछ लोगों ने नहीं लगाए, उन्हें पता नहीं था कि अंगूठे का निशान वो अपनी ज़मीन बेच रहे हैं। मुट्ठी भर लोगों को तो उन्होंने छोटी मोटी नौकरी पर रख लिया, लेकिन ज़्यादातर लोगों ने अपनी ज़मीनें नहीं बेची। और एक आंदोलन दिख रहा है, फाइल आदिवासी भूमि अधिग्रहण की आपका दिखाया दिखाया जा रहा है। तो ज़्यादातर लोगों ने, उन्होंने कहा कि अपनी ज़मीनें नहीं बेची। तब उन्होंने हमारे साथ मारपीट शुरू कर दी। जब ज़मीन नहीं बेचना के की बात उनको समझ में आई कि ये अपनी ज़मीन नहीं बेचेंगे, तो कहा कि उन्होंने मारपीट शुरू कर दी, तरह तरह से धमकाने लगे। आखिरकार उन्होंने सबको अपने पुरखों की ज़मीन बेचने और छोड़ने के लिए मजबूर कर दिया। हमारी पूरी जीवन शैली का रातों रात नामो निशान गायब हो गया। और दादू ये बताते हुए बड़े गंभीर भी दिख रहे हैं।
ओ दादू और हमारी ज़मीन, उसका क्या हुआ? तीस एकड़ ज़मीन के बदले ठेकेदार से हमें थोड़ा सा पैसा मिला और मैंने अपने ज़्यादातर दोस्तों से उसके बाद फिर कभी मैं मिल नहीं पाया, ऐसा दादू का यहाँ पे कथन है। शहर में वे पैसे बड़े मुश्किल से थोड़े दिन चले। हमारे पास रोजी रोटी का कोई खास साधन नहीं था, ऐसा ये बताते हैं। और इनका कहना है कि हम लोग किराए पर एक छोटे से कमरे में रहने लगे और अपनी बेखौफ ज़िंदगी और उस खुले माहौल को जो हमसे छीन लिया गया, दादू कहते हैं वो हमें बहुत याद आती है। एक कमरे में जीवन बसर करना कितना कठिन होता है, ऐसा बताने का प्रयास कर रहे हैं। अगर आप 2026 की तैयारी कर रहे हैं और अभी बैच से जुड़ना चाहते हैं, तैयारी को एक व्यवस्थित और मूर्त रूप देना चाहते हैं, तो ऐसी स्थिति में आपको P2I 2026 के बैच से जुड़ना चाहिए। और विशेष बात है कि ये जो 26 के लिए बैच है, इसकी तैयारी आपको 12 महीनों में करा दी जाएगी। फीस भी कम है, दीपावली ऑफर आ रहा है आपके पास, छब्बीस नौ सौ निन्यानवे में आप जुड़ सकते हैं APLIVE कोड के साथ। ये बैच अभी शुरू ही हुआ है, इसलिए आपको इस बैच के साथ जुड़ जाना चाहिए। और इस बैच के साथ आप जुड़ते हैं तो फिर मेगा फेस्टिवल सेल जो दीपावली की है, तेईस अक्टूबर से पहले अगर आप एडमिशन लेते हैं या तेईस अक्टूबर की मध्य रात्रि तक आप एडमिशन लेते हैं तो आप इस सेल का लाभ उठा पाएंगे। आगे बढ़ते हैं। फिर दादू बताते हैं कि कुछ साल बाद तुम्हारे पिताजी को दिल्ली में नौकरी मिल गई और हम दिल्ली आ गए। बड़े कठिनाई भरे दिन थे, इसलिए तुम दोनों को भी हम कई साल स्कूल नहीं भेज पाए, ऐसा दादू जो है वो बता रहे हैं बच्चों को। मुझे स्कूल जाने से नफरत थी। देखिए यहाँ पे ये बताने का प्रयास कर रहे हैं कि मुझे स्कूल जाने से नफरत थी। हम पढ़ाई में इतने पीछे थे कि सारे बच्चे हमारा मजाक उड़ाते थे। हम घर में संथाली भाषा बोलते थे, इसलिए हिंदी में बात नहीं कर पाते थे। लेकिन अब हमारे कुछ दोस्त बन गए हैं और मैं थोड़ी बहुत अंग्रेजी भी बोल लेता हूँ, ऐसा जो बच्चे हैं वो बताने का प्रयास कर रहे हैं। बच्चा कह रहा है, काश मैं अपने दोस्तों को अपना गांव बर्बाद होने से पहले दिखा पाता। तुम लोग अभी भी उन्हें अपना गांव के बारे में बता सकती हो, इससे वे काफ़ी कुछ सीख सकते हैं। एक दिन में मैं अपनी यानी आदिवासियों की कहानी पर एक फिल्म बनाऊंगी, ऐसा जो लड़की है वो बोल रही है कि एक दिन हम आदिवासियों पर एक फिल्म बनाएंगे, ऐसा। तो अभी आपने पढ़ा कि किस तरह दादू का उड़ीसा का अपना गांव।
छोड़ना पड़ा। दादू की कहानी हमारे देश के एक दो आदिवासियों की नहीं, लाखों आदिवासियों की कहानी से मिलती जुलती है। और इस समुदाय के हाशियाकरण के बारे में अब इस चैप्टर में हम देखेंगे, विस्तार से देखेंगे, है ना। इस समुदाय मतलब आदिवासी समुदाय के हाशियाकरण। हाशियाकरण पे केवल आदिवासी समुदाय नहीं है, हमारे समाज में बहुत सारे ऐसे समुदाय हैं जो समाज के केंद्र में न हो के किनारे पे हैं और किनारे पे रहते हुए उनके सामाजिक, राजनीतिक, आर्थिक सभी प्रकार के जो अधिकार हैं वो उन्हें प्राप्त नहीं हो पाते, लिहाजा उनका विकास नहीं हो पा रहा है, इसलिए उन्हें हम हाशियकरण के रूप में देखेंगे। अभी व्यापक समझ हम हाशियकरण के रूप में आगे समझने का प्रयास करेंगे। सबसे पहले हम हाशियकरण में आदिवासी की समस्या समझ रहे हैं। आदिवासियों की समस्या सबसे पहले हम लोग हाशियाकरण में समझ रहे हैं। तो सबसे पहले इसी पे बातचीत जो है वो कर लेते हैं। आदिवासी कौन से लोग हैं? आदिवासी शब्द का मतलब होता है, अगर आप ठीक से देखें तो मूल निवासी। ये वो लोग हैं जो जंगलों में, ये वे समुदाय हैं जो जंगलों में साथ जीने आने की शैली से आगे बढ़ते हैं। आज भी ये उसी तरीके से जी रहे हैं। भारत की लगभग आठ प्रतिशत जो आबादी है वो आदिवासियों की है। देश में बहुत सारे महत्वपूर्ण खनन औद्योगिक क्षेत्र आदिवासी इलाकों में है। अब जमशेदपुर की बात करेंगे, राउरकेला की बात करेंगे, बोकारो, भिलाई का नाम आपने सुना ही होगा। अर्थात आप झारखंड की बात करेंगे, उड़ीसा की बात करेंगे, छत्तीसगढ़ की बात करेंगे, आ, आ, तो वहाँ पर ये विशेषकर आदिवासियों का बाहुल देखने को आपको मिलता है। आदिवासियों की सारी आबादी एक जैसी नहीं है, आप इसको भी समझिएगा। अक्सर हम आदिवासी शब्द के साथ सारी आबादी को एक जैसा समझने लगते हैं, एक जैसे परिधान का। नहीं, आदिवासियों के बहुत सारे समुदाय हैं और सबकी अपनी विशेष परंपरा, बड़ी समृद्ध संस्कृति से आते हैं लोग। भारत में 500 से ज्यादा तरह के आदिवासी समूह हैं। छत्तीसगढ़, झारखंड, मध्य प्रदेश, उड़ीसा, गुजरात, महाराष्ट्र, राजस्थान, आंध्र प्रदेश, आंध्र प्रदेश के अलावा अगर आप देखेंगे तो पश्चिम बंगाल, उत्तर पूर्व के अरुणाचल प्रदेश, असम, मणिपुर, मेघालय, मिजोरम, नागालैंड, त्रिपुरा आदि राज्यों में अगर आदिवासियों की संख्या काफ़ी है। अकेले उड़ीसा में साठ से ज़्यादा अलग अलग जनजातीय समूह, आदिवासी समूह रहते हैं। आदिवासी समाज औरों से बिल्कुल अलग दिखाई देते हैं क्योंकि इनके भीतर ऊंच नीच का फर्क बहुत कम होता है। इसी वजह से ये समुदाय जाति वर्ण पर आधारित समुदायों या राजाओं के शासन में रहने वाले समुदायों से बिल्कुल अलग थे। ये अलग थलग थे, इनकी सब कुछ सारी चीज़ें समृद्ध थी और इनके समाज में पाए जाने वाले सभी लोग एक जैसे माने जाते थे। जो हिंदुओं में या अन्य धर्मों में जिस तरीके का विभेद देखने को मिलता है, ये उससे अलग अपने प्रकृत पूजक के रूप में पाए जाते हैं। बड़ी समृद्धता इनकी होती है। आदिवासियों के बहुत सारे जनजातीय धर्म होते हैं। अर्थात अगर धर्म की बात करें तो उनके धर्म में इस्लाम, हिंदू, ईसाई आदि धर्मों से ये धर्म बिल्कुल अलग हैं। वे अक्सर अपने पुरखों की।
अपने गांव की, अपने प्रकृति की उपासना करते हैं। प्रकृति पूजक के रूप में आप इन्हें अक्सर जानते हैं। प्रकृति से जुड़ी आत्माओं में ये पर्वत, नदी, पशु आदि की आत्माएं हैं, उनमें विश्वास करते हैं। विभिन्न स्थानों से जुड़ी इनकी मान्यताएं होती हैं। इनका वही निवास माना जाता है। ग्राम आत्माओं की अक्सर गांव की सीमा के भीतर निर्धारित पवित्र लता कुंजों में ये पूजा करते हैं, जबकि पुरखों की उपासना घर में ही की जाती है। आदिवासी अपने आसपास के बौद्ध और ईसाई आदि धर्म व शाक्त, वैष्णव भक्ति आदि पंथों से भी प्रभावित होते रहे। लेकिन यह भी सच है कि आदिवासियों के धर्मों का आसपास के साम्राज्यों में प्रचलित प्रभुत्वशाली धर्मों पर भी असर पड़ता रहा है। जैसे उड़ीसा का जगन्नाथ पंथ और बंगाल व असम की शक्ति व तांत्रिक परंपराएं इसी का उदाहरण है। ऐसा नहीं है कि ये बाहरी धर्मों से प्रभावित होते रहे हैं, उस समय के जो धर्म है वो इनकी भी परंपराओं रीति रिवाजों से प्रभावित होते रहे हैं, ऐसा बताया गया है। 19वीं सदी में बहुत सारे आदिवासियों ने ईसाई धर्म को अपनाया, जो आधुनिक आदिवासी इतिहास में एक महत्वपूर्ण धर्म बन गया है। आदिवासियों की अपनी भाषाएं रही हैं, उनमें से ज़्यादातर संस्कृत से बिल्कुल अलग और संभवतः उतनी ही पुरानी मानी जाती हैं। इन भाषाओं ने बांग्ला जैसी मुख्य धारा की भारतीय भाषाओं को गहरे तौर पर प्रभावित किया है। इनमें संथाली बोलने वालों की संख्या सबसे ज़्यादा है, आप देख सकते हैं। इनकी अपनी पत्र पत्रिकाएं भी निकलती हैं, इंटरनेट भी इनकी पत्रिकाएं मौजूद हैं, आप इनको सर्च कर सकते हैं, इनको देख सकते हैं। आदिवासी और प्रचलित छवियां, इनकी जो छवियां हम देखते हैं वो किस रूप में देखते हैं? अक्सर हमारे देश में आदिवासियों एक खास तरह से पेश किया जाता है, जैसे स्कूल के उत्सव में, सरकारी कार्यक्रम में या किताबों व फिल्मों में सदा एक रूप में इन्हें पेश किया जाता है। वे रंग बिरंगे कपड़े पहनते हैं, सिर पे मुकुट लगाए होते हैं, हमेशा नाचते गाते दिखाई देते हैं। इसके अलावा उनकी ज़िंदगी की सच्चाई के बारे में हम बहुत कम जानते हैं, इसलिए बहुत सारे लोग इस गलतफहमी के शिकार हो जाते हैं कि उनका जीवन बहुत आकर्षक, पुराने किस्म का और पिछड़ा हुआ है। आदिवासियों पर यह आरोप भी लगाया जाता है कि वे आगे नहीं बढ़ना चाहते। बहुत सारे लोग पहले ही ये मान लेते हैं कि बदलाव, नए विचारों से दूर रहना चाहते हैं। कक्षा छः की किताब में भी आपने पढ़ा था कि खास समुदाय को बनी बनाई छवियों में देखते चले आने की वजह से इस तरह के समुदायों के साथ अक्सर कितना भेदभाव होता है, ये कक्षा छः की किताब में आपने पहले भी पढ़ा। हम पहले से ये मान के चलते हैं कि ये बदलना ही नहीं चाहते और ये पिछड़ी सोच के हैं और पीछे ही रहना चाहते हैं, आम लोगों से जुड़ना नहीं चाहते। लेकिन ये गलत धारणा है। जैसा कि आपने इतिहास की अपनी पाठ्यपुस्तक में पढ़ा कि भारत में तमाम साम्राज्यों और सभ्यताओं के विकास जंगलों का बहुत गहरा महत्व रहा है। आप लोहे, तांबे, सोने, चांदी।
के जो अयस्क हैं, कोयला, कीमती इमारती लकड़ी, ज़्यादातर जड़ी बूटियां और पशु उत्पाद, मोम, लाख, शहद, स्वयं का जानवर, हाथी जो कि शाही सेनाओं का भी मुख्य आधार है, ये सभी जंगलों से ही मिलते हैं। सारे के सारी चीज़ें जंगलों से ही मिलते हैं। इनके अलावा जीवन को आगे बढ़ाने रहने में जंगल का बड़ा योगदान रहा। इन्हीं जंगलों से बहुत सारी नदियों को लगातार पानी मिलता है। अब समझ में आ रहा है आपको कि ये जंगल हमारी हवा, पानी उपलब्धता और गुणवत्ता को भी गहरे तौर पर प्रभावित करते हैं। 19वीं सदी की अगर हम बात करते हैं तो हम पाते हैं कि आखिर तक 19वीं सदी के आखिर तक हमारे देश का बड़ा हिस्सा जंगलों से ढका हुआ था और कम से कम 19वीं सदी के मध्य तक तो इन विशाल भूखंडों का आदिवासियों के पास जबरदस्त ज्ञान भी था। इन इलाकों में इनकी गहरी पैठ थी, उनका जंगलों पर पूरा नियंत्रण भी था और आदिवासी समुदाय बड़ी बड़ी रियासतों और रजवाड़ों के अधीन नहीं रहे, बल्कि बहुत सारे राज्य वन संसाधनों के लिए आदिवासियों पर निर्भर करते थे, इनसे व्यापार करते थे, इनसे मदद मांगते थे, इनसे उनके जीवन का मूलाधार चलता था। ऐसा हमें देखने को मिलता है। यह तस्वीर आदिवासियों की प्रचलित छवि से बिल्कुल अलग है। आज उन्हें हाशियाई और शक्तिहीन समुदाय के रूप में देखा जाता है। औपनिवेशिक शासन के पहले आदिवासी समुदाय शिकार और चीजें बीनकर आजीविका चलाते थे। वे एक जगह ठहर कर काम करते थे, स्थानांतरित खेती के साथ लंबे समय तक एक स्थान पर भी रहकर खेती करते थे। हालांकि ये परंपराएं अभी भी कायम हैं, लेकिन पिछले 200 सालों में आए आर्थिक बदलावों ने और नीतियों ने राज्य व निजी उद्योगों के राजनीतिक दबाव की वजह से इन लोगों को बागानों, निर्माण स्थलों, उद्योगों, घरों में नौकरी करने के लिए ढकेला जाता रहा है। इतिहास में पहली बार ऐसा हो रहा है कि आज उनका वन क्षेत्रों पर कोई नियंत्रण नहीं है और ना ही उन तक सीधी अब इनकी पहुंच है। ये बड़ा दुखद है, ये बड़ा गलत अवधारणा है और इस पे पर्याप्त नज़र डालने की ज़रूरत है, पर्याप्त विचार करने की ज़रूरत है। झारखंड और आसपास के इलाकों के आदिवासी 1830 के दशक से ही बड़ी संख्या में भारत और दुनिया के अन्य इलाकों में जैसे मॉरिशस, कैरेबियन या यहाँ तक कि ऑस्ट्रेलिया में जाते रहे हैं। भारत का चाय उद्योग असम में उनके श्रम के बूते ही अपने पैरों पर खड़ा हो पाया है। आज अकेले असम में 70 लाख आदिवासी हैं और ये विस्थापन की कहानी भीषण कठिनाइयों, यातना, विरह और मौत की कहानी रही है। 19वीं सदी में ही इन पलायनों के कारण 5 लाख आदिवासियों की मौत भी हो चुकी है। नीचे दिया गया एक गीत है जो आदिवासियों की आकांक्षाओं और असम में उनके वास्तविक हालतों की बागानी बानगी पेश करता है। गीत है, उसको हम देख सकते हैं।
आओ मिनी असम चले, हमारे देश में तो बहुत कष्ट है। असम की धरती पर मिनी हरियाली से भरे चाय के बागान है। सरदार कहता है काम काम, बाबू कहता है उन्हें पकड़ो और इधर लाओ। साहब कहता है मैं तुम्हारी खाल उधेड़ दूंगा। हे जादू राम, तुमने हमें असम भेजकर बड़ा छल किया है। इस तरीके का गीत एक आपको यहाँ देखने को मिल रहा है। इस संबंध में आपको ये चित्र भी देखने को मिल रहा है जो आदिवासियों की दुर्दशा को बड़े मार्मिक ढंग से बयां करता है। ये फोटो उड़ीसा, एक फोटो जो आपको यहाँ पर पीछे देखने को मिल रही है, ये फोटो उड़ीसा के कालाहांडी जिले में स्थित नियामीगिरी पहाड़ी का है। यह डोंगरिया कोंड नामक आदिवासी समुदाय का इलाका है। नियामगिरी समुदाय का पवित्र पर्वत है। एक बड़ी एल्युमिनियम कंपनी यहाँ खान और शोधक यंत्रों को लगाना चाहती है। यह योजना इस आदिवासी समुदाय को विस्थापित कर देगी और इस समुदाय के लोगों ने इस प्रस्तावित योजना का जमकर विरोध किया है। पर्यावरणवादी भी उनका समर्थन कर रहे हैं। सर्वोच्च न्यायालय में कंपनी के खिलाफ मुकदमा भी चल रहा है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे एक फोटो, एक पिक्चर। इमारती लकड़ी और खेती व उद्योगों के लिए विशाल वन भूमियों को साफ किया जा चुका है। आदिवासियों के इलाकों को खनिज पदार्थों और प्राकृतिक संसाधनों की भरमार रही है। इसीलिए जमीनों को खनन और अन्य विशाल औद्योगिक परियोजनाओं के लिए बार बार इनसे छीना गया है। अगर हम बात जनजातीय भूमि पर कब्जा करने की बात करें तो ताकतवर गुटों ने हमेशा मिलकर यहाँ पे काम किया है। काफ़ी बार उनकी ज़मीनें जबरन भी छीनी गई हैं और निर्धारित प्रक्रियाओं का पालन बहुत कम किया गया है। सरकारी आंकड़ों से पता चलता है कि खनन और खनन परियोजनाओं के कारण विस्थापित होने वाले 50% से अधिक ज़्यादा केवल आदिवासी ही रहे हैं। आदिवासियों के बीच काम करने वाले संगठनों की एक ताज़ा सर्वेक्षण रिपोर्ट की बात करें तो पता चलता है कि आंध्र प्रदेश, छत्तीसगढ़, उड़ीसा, झारखंड में जो लोग विस्थापित हुए हैं उनमें से 79% केवल आदिवासी थे। उनकी बहुत सारी ज़मीनें देश भर में जो थी वो छीन ली गई। सैकड़ों बांधों, जलाशयों में इनकी ज़मीनें अब डूब चुकी हैं। पूर्वोत्तर अगर भारत की हम बात करें तो इनकी ज़मीनें लंबे समय से सशस्त्र बलों और उनके बीच चलने वाले टकरावों से बंधी हुई हैं। इसके अलावा भारत में चौवन राष्ट्रीय पार्क, तीन सौ बहत्तर वन जीव अभ्यारण्य, इनका कुल क्षेत्रफल अगर आप देखें तो एक लाख नौ हज़ार छः सौ बावन वर्ग किलोमीटर है। ये ऐसे इलाके हैं जहां मूल रूप से आदिवासी रहा करते थे, अब उन्हें वहां से उजाड़ दिया गया है। अगर वे इन जंगलों में रहने की कोशिश करते हैं तो उन्हें घुसपैठिया भी कहा जाता है, उन्हें कानून का उल्लंघन करता भी माना जाता है, अपराधी के रूप में उन्हें देखा जाता है। जब आदिवासियों को उनकी ज़मीनों से हटाया जाता है तो उनकी आमदनी के स्रोत के अलावा और भी बहुत कुछ वो हमेशा के लिए खो देते हैं, हमेशा के लिए नष्ट हो जाता है।
वे अपनी परंपरा और रीति रिवाज को गंवा देते हैं, जो उनके जीने और अस्तित्व का मूल स्रोत होता है। उड़ीसा में एक रिफाइनरी परियोजना के कारण विस्थापित हुए गोविंद मारन कहते हैं, ये एक व्यक्ति हैं आदिवासी समुदाय के, कि हमारी खेती की जमीन छीन ली, बस थोड़े से मकान छोड़ दिया है। उन्होंने शमशान भूमि, मंदिर, कुएं, तालाब सब कुछ अपने अपने कब्जे में ले लिया है। अब हम कैसे जिएंगे? इनका कहना है क्योंकि आदिवासी समुदाय अपनी परंपराओं, रीति रिवाजों, मान्यताओं से बहुत प्रेम करता है। आप पढ़ चुके हैं कि आदिवासी जीवन के आर्थिक और सामाजिक आयाम एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। एक दायरे में होने वाला विनाश दूसरे दायरे को भी प्रभावित करता है। उनके संसाधनों के लिए होने वाली छीना झपटी और विस्थापन की यह प्रक्रिया अक्सर दर्दनाक और हिंसक होती है, जो हमें यहाँ देखने को मिला। तो आपने देखा कि कैसे एक ऐसा समुदाय जो समाज के केंद्र में हुआ करता था, जो समृद्ध हुआ करता था, जो सशक्त हुआ करता था, जो मजबूत हुआ करता था, कैसे विभिन्न प्रक्रियाओं के माध्यम से आज समाज में हाशिए पर ढकेल दिया गया है, किनारे ढकेल दिया गया है। आज जो अपने मूल अस्तित्व को लेकर संघर्षरत है, जिसके साथ विभिन्न प्रकार के आप देख सकते हैं कि यातनाएं और प्रताड़नाएं जिन्हें झेलने को मिली। अल्पसंख्यक और हाशियाकरण, अल्पसंख्यक और हाशियाकरण। इकाई एक में आपने पढ़ा कि मौलिक अधिकारों के जरिए हमारा संविधान धार्मिक और भाषाई अल्पसंख्यक को सुरक्षा प्रदान करता है। आपकी राय में इन अल्पसंख्यक समुदायों की ये सुरक्षाएं क्यों मुहैया कराई जा रही हैं? अल्पसंख्यक शब्द आमतौर पर ऐसे समुदायों के लिए इस्तेमाल किया जाता है जो संख्या की दृष्टि में बाकी आबादी के मुकाबले कम है। इन्हें हम अल्पसंख्यक कहते हैं और हमारे संविधान में भाषाई और धार्मिक अल्पसंख्यकों को मान्यता प्राप्त है। लेकिन यह अवधारणा केवल संख्या के सवाल तक सीमित नहीं है। अगर यहीं तक होता तो बात अलग होती। इनमें न केवल सत्ता और संसाधन तक पहुंच के मुद्दे जुड़े हुए हैं, बल्कि इनके सामाजिक और सांस्कृतिक आयाम भी जुड़े हैं। जैसा कि इकाई एक में आपने पढ़ा था कि भारतीय संविधान इस बात को मानता है कि बहुसंख्यक समुदाय की संस्कृति समाज सरकार की अभिव्यक्ति को प्रभावित कर सकती है। ये ऐसी सूरत में छोटा सा आकार घाटे की बात साबित हो सकती है। धर्मनिरपेक्षता की बात आपने पढ़ी, उसे भी इसीलिए यहाँ पर लाया गया था कि छोटे समुदाय, छोटे धार्मिक समूह के लोगों के ऊपर बहुसंख्यकों का कहीं दबाव न पड़े, इसीलिए तो हम लोगों ने धर्मनिरपेक्षता जैसी बात अपनाई थी। वर्चस्व की आशंका से बचने के लिए सुरक्षात्मक प्रावधानों की जरूरत पड़ती है और ये प्रावधान उन्हें भेदभाव और नुकसान की आशंका से भी बचाते हैं। कुछ खास परिस्थितियों में छोटे समुदाय अपने जीवन, संपत्ति, कुशल क्षेम के बारे में असुरक्षित भी महसूस करते हैं और असुरक्षा की यह भावना तब और बढ़ जाती है।
असुरक्षा की ये भावना तब और बढ़ जाती है जब अल्पसंख्यक और बहुसंख्यक समुदाय का संबंध तनावपूर्ण हो जाए। संविधान में इन सुरक्षा व्यवस्थाओं की इसलिए किया गया क्योंकि हमारा संविधान भारत की सांस्कृतिक विविधता की सुरक्षा एवं समानता व न्याय की स्थापना के प्रति प्रतिबद्ध है। जैसा कि आप अध्याय पाँच में भी पढ़ चुके थे कि कानून को कायम रखने और मौलिक अधिकारों को साकार करने में न्यायपालिका एक अहम भूमिका निभाती है। अगर किसी नागरिक को ऐसा लगता है कि उसका मौलिक अधिकारों का हनन हो रहा है तो यह अदालत में जा सकता है और सुरक्षा मांग सकता है। तो इन प्रावधानों को अगर हम देखें तो इन प्रावधानों की रोशनी में मुसलमानों के संदर्भ में हाशियाकरण को हम समझ सकते हैं। मुसलमान धार्मिक अल्पसंख्यक समुदाय के रूप में हम देख सकते हैं। मुसलमान और हाशियाकरण की बात करें तो 2001 की जनगणना के अनुसार भारत की कुल आबादी में मुसलमानों की संख्या तेरह दशमलव चार प्रतिशत है। इन्हें हाशियाई समुदाय माना जाता है क्योंकि दूसरे समुदायों के मुकाबले सामाजिक आर्थिक विकास के लाभ इन्हें उतने नहीं मिल पाए जितना अन्य को मिला है। विभिन्न स्रोतों से ली गई तीन सारणियों से हमें पता लगता है कि मूलभूत सुविधाएं, विशेषकर साक्षरता और जो सामाजिक नौकरियों के हिसाब, जो सरकारी नौकरियां हैं उनके हिसाब से मुसलमानों की स्थिति बहुत दयनीय है। नीचे सारणियां दी भी गई हैं जिसमें हम मुस्लिम समुदाय के सामाजिक आर्थिक स्थिति के बारे में देख सकते हैं। उन्नीस सौ चौरानवे की ये सारणी है, इसमें कच्चे घर की बात है और तिहत्तर दशमलव छः प्रतिशत मुसलमान कच्चे घरों में रहते हैं, पचपन दशमलव दो प्रतिशत हिंदू कच्चे घरों में रहते हैं। बिजली की बात करें, तीस परसेंट मुसलमानों के घर में बिजली है, वहीं तिरालीस दशमलव दो परसेंट हिंदुओं के घर में बिजली है। उन्नीस दशमलव चार परसेंट मुसलमान पाइप के पानी पीने का प्रयोग करते हैं, जबकि पच्चीस दशमलव तीन परसेंट हिंदू पानी के पीने का प्रयोग करते हैं। तो ये जो तुलनात्मक सूची आप देख रहे हैं, इसमें आप हर एक स्थिति में मुसलमानों की स्थिति अपेक्षाकृत हिंदुओं से अलग आप देख पा रहे हैं। इसी तरीके से अगर साक्षरता की बात करें तो पैंसठ परसेंट हिंदू साक्षरता है, मुस्लिम साक्षरता यहाँ उनसठ है, ईसाई साक्षरता आपको अस्सी परसेंट, सिख सत्तर परसेंट, बौद्ध तिहत्तर परसेंट, जैन चौरानवे परसेंट तक दिख रहा है। तो ऐसी स्थिति में आप देखेंगे तो सर्वाधिक जो साक्षरता दर है वो भी मुस्लिम समुदाय में आपको कम देखने को मिल रहा है। इसी तरीके से सरकारी नौकरियों की अगर हम तुलना करेंगे तो आप देख पा रहे हैं कि कुल आबादी का तेरह दशमलव पाँच परसेंट अगर सरकारी नौकरी में है तो ऐसे में आईएएस, भारतीय प्रशासनिक सेवा, भारतीय पुलिस सेवा, परसेंटेज देखिए, भारतीय प्रशासनिक सेवा में केवल तीन परसेंट है, पुलिस सेवा में केवल चार परसेंट है, विदेश सेवा में एक दशमलव आठ परसेंट है, केंद्रीय क्षेत्रीय पीएसयू जो है उसमें तीन दशमलव तीन है, राज्य स्तरीय पीएसयू में दस दशमलव आठ है, बैंक और रिजर्व बैंक में केवल दो दशमलव पाँच है। अगर इसको आप देख पा रहे हैं तो आप देख पा रहे हैं कि सामाजिक आर्थिक स्थिति मुसलमानों की अन्यों की अपेक्षा अत्यधिक निम्न है, अत्यधिक कम है।
तो निष्कर्ष के रूप में हमने देखा, हम ये समझने का प्रयास कर रहे थे कि हाशियाई समुदाय होने का मतलब क्या होता है। हमने विभिन्न हाशियाई समुदायों के अनुभव के जरिए इस बात को समझने का प्रयास किया है कि ये जो समुदायों के हाशिया पर रह जाने के अलग-अलग कारण हमें देखने को मिलते हैं, प्रत्येक समुदाय को इसके अलग-अलग तरह से महसूस भी किया जा सकता है। हमने ये भी देखा कि हाशियाकरण का संबंध अभाव से, पूर्वाग्रह से, शक्तिहीनता से जुड़ा रहा है। हमारे देश में कई और भी हाशियाई समाज है, जैसे दलित भी इसी तरीके का एक समुदाय है। इस समुदाय को भी हम अगले चैप्टर में पढ़ने का प्रयास करेंगे। हाशियाकरण से कमजोर सामाजिक हैसियत ही नहीं पैदा होती, बल्कि शिक्षा और जो अन्य संसाधन हैं उन संसाधनों तक भी जो बराबरी की पहुंच होती है वो समाप्त हो जाती है, जिसके कारण सामाजिक आर्थिक पिछड़ापन हमें देखने को मिलता है। सच्चर कमेटी की रिपोर्ट है और सच्चर कमेटी की रिपोर्ट ने मुसलमानों के बारे में प्रचलित दूसरी गलतफहमियों को भी उजागर कर दिया। जैसे आमतौर पर माना जाता है कि मुसलमान अपने बच्चों को सिर्फ मदरसों में भेजना चाहते हैं। आंकड़ों से पता चलता है कि केवल चार प्रतिशत मुसलमान बच्चे मदरसे में जाते हैं। मुसलमानों के छाछठ प्रतिशत बच्चे सरकारी और तीस प्रतिशत बच्चे निजी स्कूलों में पढ़ते हैं। तो जो पूर्व धारणा है, जो गलत फहमियां हैं, अगर उसे ठीक से जांच पड़ताल किया गया तो देखा गया कि वो सारे मामले आ, आ, भ्रांतियों के रूप में है। जैसा कि हमने आदिवासी आ, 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 समुदाय के बारे में देखा, ऐसे ही बहुत सारे जो हाशिए पे समाज है उसके बारे में जानकारी भी लोगों को कम है, इसलिए उनका चित्रण भी ठीक ढंग से नहीं हो पाता है, उनके बारे में बहुत कुछ छिपा रह जाता है। तो आगे के अध्याय में हम और भी चीज़ें पढ़ेंगे, जैसे सबसे इम्पोर्टेंट बात पढ़ेंगे कि इस हाशिएकरण की समस्या से कैसे निपटा जाए। महत्वपूर्ण कक्षा होने वाली है, इस क्लास को देखना बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि आप एक निबंध लिख सकते हैं इससे, या यूं कह लें कि एक UPSC का बढ़िया उत्तर आप लिख सकते हैं इन दोनों चैप्टर को मिला के। तो एक बार मैं फिर से आपको आमंत्रित करूंगा कि आपका बैच शुरू हो चुका है, अभी अभी शुरू हुआ है। तेईस अक्टूबर लास्ट डेट है मेगा फेस्टिवल सेल का लाभ उठाने के लिए। बारह महीने में फाउंडेशन कोर्स की तैयारी आप कर सकते हैं छब्बीस नौ सौ निन्यानवे में। कोड आपको यूज करना है APLIVE कोड। क्लास को लाइक शेयर जरूर कर दें, अपने दोस्तों मित्रों को भी इस क्लास से जोड़ें। धन्यवाद, जय हिंद।
हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.